नमस्कार दोस्तों, डिफेंस डिटेक्टिव के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो खबर क्या है, मैं आज बात करूंगा Australia के एक सांसद के एक हैरत अंगेज दावे की, जिसे जिसने भी सुना है वो हैरान हो गया कि भाई ये क्या बात हो गई। ऑस्ट्रेलियन मीडिया ने उस पर सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं कि इसे Australia के पार्लियामेंट में किसने चुनकर भेजा है भाई जो ऐसी बात करती है। इस सांसद की पूरी जन्म कुंडली निकाल ली है और ये सब उसके बारे में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले कुछ सवालों के जवाब मैं आपसे पूछना चाहता हूं। मतलब कुछ सवाल पूछना चाहता हूं जिनके जवाब आप हो सके तो बताइए। क्या आप जानते हैं कि साल 2022 में पाकिस्तान में भीषण बाढ़ क्यों आई थी? क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में 2022 में मानसून के समय रिकॉर्ड तोड़ बारिश का कारण क्या था या कौन था? क्या आप ये जानते हैं कि पाकिस्तान में भीषण गर्मी और प्रदूषण का कारण कौन है? हो सकता है आपको इन सवालों के जवाब नहीं पता, नहीं पता तो कोई बात नहीं। इन सवालों का जवाब जो है वो एक ही है कि इन सब की वजह है Australia. अब आप सोच रहे होंगे कि आज मैं ये कैसी बहकी बहकी बातें कर रहा हूं, कहां पाकिस्तान, कहां Australia, हजारों किलोमीटर दूर मौजूद Australia Pakistan में आई प्राकृतिक आपदाओं के लिए जिम्मेदार कैसे हो सकता है? लेकिन जनाब, ये जवाब दिया है Australia की एक सीनेटर यानी पार्लियामेंट की मेंबर ने। यकीन नहीं आता तो चलिए सबूत भी पेश कर देता हूं, सुनिए।
I've just returned from Pakistan after seeing my Ammi. Australia's criminal inaction on climate is deeply felt there, felt in the extreme heat, felt in the melting glaciers washing away entire villages, and felt in the everyday life of children in Pakistan who are suffocating in an ever-deadly mix of intense heat and trapped pollution.
मुझे लग रहा है कि अब आपको समझ आ रहा है कि इनका कनेक्शन किधर से है। क्या आपको ये महिला, ये जो महिला सांसद हैं, ये चेहरे मोहरे से देखने के बाद ऑस्ट्रेलियन लगी क्या? मुझे तो नहीं लगी, क्योंकि चेहरे मोहरे से ये हमारी जैसी ही दिख रही हैं। कहने का मतलब है कि साउथ एशियन लग रही हैं। तो चलिए परिचय दे ही देते हैं। Australia की पार्लियामेंट की इन मेंबर का नाम है मेहरून फारूकी, महरीन फारूकी, और ये पाकिस्तानी मूल की हैं। अब आप समझे कि मैडम जी क्यों Australia को क्रिमिनल बता रही हैं और क्यों पाकिस्तान को Australia के विक्टिम के तौर पर पेश कर रही हैं। अब मैडम चूंकि ऑस्ट्रेलियन सीनेटर हैं और Australia के सीनेट में पाकिस्तान के नाम पर Australia को ही क्रिमिनल ठहरा रही हैं, तो जाहिर है बवाल मचना था। बवाल के बाद क्या हुआ यह भी आपको बताऊंगा, लेकिन पहले मैडम की पूरी बातें सुन लीजिए, तब मसले को समझना और ज्यादा आसान हो जाएगा।
I've just returned from Pakistan after seeing my Ammi. Australia's criminal inaction on climate is deeply felt there, felt in the extreme heat, felt in the melting glaciers washing away entire villages, and felt in the everyday life of children in Pakistan who are suffocating in an ever deadly mix of intense heat and trapped pollution. So we must remember also to lift our gaze. We must start a process of making climate reparations to the global south countries who are most harmed by Australia's contribution to the climate crisis.
तो बात जो समझ में आ रही है वो कि सीनेटर फारूकी साल 2022 में पाकिस्तान में आई, भयंकर बाढ़ के लिए ऑस्ट्रेलिया को जिम्मेदार ठहरा रही हैं। पाकिस्तान में अगर ग्लेशियर पिघल रहा है तो उसके लिए फारूकी ऑस्ट्रेलिया को क्रिमिनल यानी कि अपराधी बता रही है। भाई पाकिस्तान में अगर भीषण गर्मी और प्रदूषण है तो भाई फारूकी मैडम के लिए ऑस्ट्रेलिया ही जिम्मेदार है और ऑस्ट्रेलिया अपराधी है। अब आगे बात करने से पहले आपको महरीन फारूकी का पूरा बायोडाटा बताता हूं। महरीन फारूकी द ग्रीन्स, जिसे ऑस्ट्रेलियन ग्रीन्स भी कहा जाता है, उस पार्टी की सीनेटर हैं। 1963 में पाकिस्तान में पैदा हुई महरीन पाकिस्तान से ही सिविल इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर चुकी हैं। 1992 में वो अपने पति और बेटे के साथ ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट हो गई। यहां उन्होंने एनवायरमेंटल स्टडीज में पीएचडी की और फिर 2004 में उन्होंने ग्रीन्स पार्टी ज्वाइन कर ली। वो 2013 से लेकर 2018 तक, मतलब, अ, करीब 5 साल New South Wales legislative council की मेंबर रही हैं। 2018 में न्यू था-, अ, साउथ वेल्स से वो ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट की मेंबर चुनी गई। वो देश की पहली महिला मुस्लिम सीनेटर हैं और वो अक्सर अपनी पार्टी द ग्रीन्स की आइडियोलॉजी से जुड़ी बातें करती हैं, जैसे ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज, ऐसे मुद्दे वो उठाती रहती हैं। लेकिन 31 जुलाई को उन्होंने पार्लियामेंट में जो बयान दिया उस पर सवाल उठने लाजमी थे। एक्चुअली इस बयान से ऐसा लग रहा था कि महरीन एक ऑस्ट्रेलियन सिटीजन और ऑस्ट्रेलियन सीनेटर नहीं बल्कि एक पाकिस्तानी हैं, और यही वजह है कि स्काई न्यूज पर उनसे रिजाइन तक मांग लिया।
Australia's criminal action? An Australian senator in the Australian Senate talking about the plight of another country and labelling her own country criminal. What's going on here? Australia is criminal. Australia harms Pakistan and we should pay reparations. This is disgusting and idiotic stuff coming from anyone, but coming from an Australian politician, someone elected to our national Senate, surely is just beyond the pale.
इतना ही नहीं, स्काई न्यूज के होस्ट ने सीधे तौर पर फारूकी से इस्तीफा मांगा।
Faruqi slanders her own country, says we're to blame for Pakistan's natural disasters.
She ought to be ashamed of herself and she ought to resign from the Senate.
चौंकाने वाली बात यह है कि फारूकी ठीक ऐसा ही बयान पाकिस्तान के लिए फंड इकट्ठा करने के एक रेडियोथॉन प्रोग्राम में भी दे चुकी हैं।
ये जो क्लाइमेट इंड्यूस्ड फ्लड्स आ रहे हैं पाकिस्तान में, इन्होंने तबाही मचा दी है। मिलियंस अपॉन मिलियंस ऑफ लोग जो हैं वो इससे मुतासर हुए हैं। और मुझे पता है कि पाकिस्तानी कम्युनिटी जहाँ भी है इस दुनिया में बेहद जेनरस है। तो मैं आप सबसे जो इस रेडियोथॉन और एस बी एस रेडियो सुन रहे हैं उन सबसे ये गुजारिश करती हूँ कि प्लीज़ दिल खोल के दीजिए सैलाब ज़दगान लोगों के लिए। और मैं ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट से भी गुजारिश करती रहूँगी कि वो एड जो दे रहे हैं पाकिस्तान को उसको बढ़ाएं। Australia has to pay its fair share. Australian government को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है क्लाइमेट um, इमरजेंसी के लिए और क्लाइमेट क्राइसिस के लिए, and they must take responsibility and pay their fair share to help those who have been affected so badly by the super floods in Pakistan.
यकीन मानिए फारूकी का बयान है भी बहुत अजीब। इसकी कई वजह है। पहली वजह यह है, जरा इस मैप को समझिए। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद से ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा की जो हवाई दूरी है वो करीब 11,000 किलोमीटर से भी ज्यादा की है। पाकिस्तान में अगर बाढ़ आती है, भारी बारिश होती है, गर्मी पड़ती है, तो सीधे तौर पर इसके लिए ऑस्ट्रेलिया को न केवल दोषी बताना बल्कि उसे अपराधी करार देना कहीं से भी सही नहीं ठहराया जा सकता। और अब बात करते हैं क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग की। 2022 के जून में बाढ़ ने पाकिस्तान में जबरदस्त तबाही मचाई। 1000 से ज्यादा लोगों की इसमें जान चली गई। दुनिया भर से पाकिस्तान को इसमें मदद भेजी गई। तनावपूर्ण संबंधों के बाद भी भारत ने भी पाकिस्तान को 25 मिलियन अमेरिकी डॉलर की मदद की पेशकश की, तो ऑस्ट्रेलिया ने 10 मिलियन अमेरिकी डॉलर की मदद भेज दी। तो ऐसा नहीं है कि बाढ़ के बाद ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान की मदद नहीं की थी। अब यह बात तो सही है कि 2022 में पाकिस्तान में आई भयंकर बाढ़ को एक्सपर्ट्स क्लाइमेट चेंज का नतीजा बता रहे हैं। यूनाइटेड नेशंस ने भी इसे क्लाइमेट चेंज का लिटमस टेस्ट करार दिया था और इसके लिए पूरी दुनिया जिम्मेदार है, खुद पाकिस्तान भी। तो इसके लिए केवल ऑस्ट्रेलिया को दोषी ठहराना कहीं से भी सही नहीं है। महरीन फारूकी और उनकी पार्टी थर्मल प्लांट और गैस बेस्ड इलेक्ट्रिसिटी प्लांट्स के विरोध में है। महरीन ने ऑस्ट्रेलिया पर आरोप भी इसी वजह से लगाया कि भाई वहां थर्मल और गैस एनर्जी प्लांट्स चल रहे हैं। लेकिन यहां यह भी देखने वाली बात है कि ऑस्ट्रेलिया कार्बन एमिशन में पूरी दुनिया में कहां स्टैंड करता है, मतलब कितना करता है। स्टैटिस्टा के आंकड़े बता रहे हैं कि 2010 से ही सबसे ज्यादा कार्बन उत्सर्जित करने वाला नंबर वन देश जो है वो चीन है। 2010 में चीन ने 8,621 मिलियन मीट्रिक टन कार्बन उत्सर्जन किया, तो 2022 में यह बढ़कर ग्यारह हजार तीन सौ हो गया है। दूसरे नंबर पर अमेरिका है, जिसने 2022 में पांच मिलियन मीट्रिक टन कार्बन उत्सर्जन किया है। तीसरे नंबर पर आता है भारत। लेकिन भारत का चीन और अमेरिका की तुलना में जो कार्बन उत्सर्जन है बहुत ज्यादा कम है। 2022 में भारत का कार्बन इमिशन 2830 मिलियन मीट्रिक टन था। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की, जिस पर ये मैडम जिसको अपराधी करार दे रही है पाकिस्तान के लिए, वो इस लिस्ट में सोलहवें नंबर पर है और इसका इमिशन सिर्फ तीन सौ बयानवे मिलियन मीट्रिक टन है। तो भाई सवाल उठता है कि मूल रूप से पाकिस्तानी महरीन फारूकी ने पाकिस्तान में आई तबाही के लिए चीन और अमेरिका को कोसने की बजाय ऑस्ट्रेलिया को क्रिमिनल क्यों बताया? भाई कोई पाकिस्तानी नेता, मतलब कोई भी पाकिस्तानी नेता चीन के खिलाफ बोलने की हिम्मत नहीं करता, ये बात मानी भी जाती है। लेकिन महरीन तो ऑस्ट्रेलियाई सांसद हैं, उन्हें चीन से क्यों डर लग रहा है? क्या वो ऑस्ट्रेलिया में रहते हुए भी खुद को पूरी तरह से पाकिस्तानी मानती हैं? अच्छा चलिए अब जरा चाइना डायलॉग की इस रिपोर्ट को देखिए। ये रिपोर्ट बता रही है कि चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में कोयले की वापसी। अब इसका मतलब समझिए, मतलब यह है कि चीन और पाकिस्तान के इस इकोनॉमिक कॉरिडोर में कई कोल बेस्ड एनर्जी प्लांट्स बनाए जा रहे हैं। इंटरनेशनल न्यूज एजेंसी रॉयटर्स की इसी साल 14 फरवरी की इस रिपोर्ट को भी देखिए, जिसमें बताया गया है कि पाकिस्तान कोयले से पैदा की जाने वाली बिजली को चार गुना बढ़ाने की तैयारियों में है। चाइना डायलॉग की रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे एनर्जी प्लांट्स क्लाइमेट पर बड़ा थ्रेट बताया जा रहा है, मतलब खतरा है क्लाइमेट को इसकी वजह से। अब ये चार्ट देखिए, चाइना डायलॉग का ये चार्ट बता रहा है कि पाकिस्तान में कोल और ऑयल बेस्ड एनर्जी बड़े पैमाने पर बनाई जा रही है। पाकिस्तान से छपने वाले अखबार द एक्सप्रेस ट्रिब्यून के मुताबिक पाकिस्तान के एनर्जी मिक्स में सबसे ज्यादा हिस्सेदारी थर्मल एनर्जी की ही है, यह करीब 58.4% है। इतना ही नहीं, पाकिस्तान में थर्मल पावर प्लांट लगातार बनाए जा रहे हैं। इसी साल तब के पीएम शहबाज शरीफ ने सिंध में बने दो थर्मल पावर प्लांट्स का उद्घाटन किया था। तो भाई महरीन फारूकी मैडम से यह सवाल तो बनता है ना कि जो पाकिस्तान उनका बर्थ प्लेस है, जहां उनकी अम्मी रहती हैं, जिससे उनका बड़ा गहरा नाता है, जिसके लिए वो इतनी चिंतित हैं कि ऑस्ट्रेलिया को कोस रही हैं, उसे क्रिमिनल बता रही हैं, तो उस पाकिस्तान में बन रहे थर्मल पावर प्लांट्स पर उन्होंने मौन क्यों धारण कर रखा है? ऐसे में अगर यह कहा जाए कि फारूकी रहती तो ऑस्ट्रेलिया में है, कमाती खाती ऑस्ट्रेलिया से हैं, लेकिन उन्हें ऑस्ट्रेलिया से ज्यादा चिंता पाकिस्तान की रहती है, तो शायद गलत नहीं कहा जा रहा है। वो खुद पाकिस्तानी मूल की हैं, तो क्या पाकिस्तान में आने वाली हर समस्या के लिए वो ऑस्ट्रेलिया को जिम्मेदार ठहराएंगी? ये बात ऑस्ट्रेलिया के लोगों और मीडिया को भी हजम नहीं हो रही है, और तभी तो महरीन का वहां जबरदस्त विरोध हो रहा है। उन्हें भी समझ आ रहा है कि पाकिस्तानियों पर भरोसा करना जो है वो क्यों कभी-कभी बड़ा खतरनाक साबित हो जाता है।
तो आप बताएं कमेंट करके कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल डिफेंस डिटेक्टिव को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई प्रार्थना है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे हमारे द्वारा अपलोड किए गए हर नए वीडियो की जानकारी आप तक फौरन पहुंच सके। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।